नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको हम बताएंगे किडनी खराब होने के लक्षण। किडनी खराब होने के क्या लक्षण होते हैं इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। और ऐसा पेशाब आ रहा है मतलब किडनी खराब है। मूत्र उत्पादन कम होना, यानी कुछ गुर्दे की खराबी के पहले ध्यान देने योग्य संकेतों में से एक मूत्र उत्पादन कम होना है। पेशाब में खून आना। पेशाब में खून आना का आपकी जो है किडनी के स्वास्थ्य की ओर एक महत्वपूर्ण संकेत देता है। हालांकि इसका ज़रूरी मतलब यह नहीं है कि गुर्दे खराब हो रहे हैं। इसका मतलब यह हो सकता है कि कुछ समस्याएं हैं जो अंगों और अंगों को और अधिक गंभीर नुकसान पहुंचा सकती है। पेशाब में प्रोटीन। गुर्दे की खराबी का एक अन्य सामान्य लक्षण मूत्र में प्रोटीन की उपस्थिति है। स्वस्थ गुर्दे अतिरिक्त खनिज जैसे अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकाल देते हैं और शरीर के भीतर प्रोटीन जैसे महत्वपूर्ण पोषक तत्वों को बनाए रखते हैं। जब किडनी के फिल्टर क्षतिग्रस्त हो जाते हैं तो वे रक्त में प्रोटीन को मूत्र में रिसने देते हैं। शुरुआती हस्तक्षेप से आगे की क्षति को रोका जा सकता है। गुर्दे का संक्रमण। कभी-कभी मूत्र पथ के संक्रमण से किडनी में संक्रमण हो सकता है। गुर्दे के संक्रमण से सामान्य लक्षणों में उल्टी, पीठ के निचले हिस्से या बाजू में दर्द और बुखार शामिल है। यूटीआई के प्रति संवेदनशीलता के कारण महिलाएं इस प्रकार के संक्रमणों से पीड़ित होती हैं और इससे गुर्दे खराब हो जाते हैं और अस्थायी गुर्दे की क्षति हो सकती है। शरीर में सूजन। जब गुर्दे प्रभावित होते हैं तो वे सिस्टम को ठीक से डिटॉक्सीफाई नहीं कर पाते हैं। इससे पैरों और पैरों में तरल पदार्थ का अतिरिक्त निर्माण होता है। व्यक्ति के पैरों और टखनों में सूजन आ जाती है, हाथ भी सूज जाते हैं और फूला हुआ चेहरा भी एक आम दृश्य है। थकान यानी ईपीओ एरिथ्रोपोइटिन बनाने के लिए गुर्दे जिम्मेदार होते हैं, जो शरीर को आरबीसी बनाने का निर्देश देते हैं, यानी कि लाल रक्त कोशिका बनाने का जो है सूचित करता है। जब गुर्दे प्रभावित होते हैं तो वे कम ईपीओ बनाते हैं, यानी जिससे शरीर में आरबीसी में कमी आ जाती है। इससे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा प्रभावित होती है और व्यक्ति बहुत जो है जल्दी थकान महसूस करता है। सांस फूलना। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऑक्सीजन ले जाने वाली लाल रक्त कोशिकाओं की आपूर्ति कमी हो जाती है और इस तरह से जो है इंसान का सांस फूलने लगता है, यानी कि इससे एनीमिया हो सकता है। साथ ही कभी-कभी जब गुर्दे प्रभावित होते हैं तो फेफड़ों में द्रव का निर्माण होता है।
मतली, चूँकि गुर्दे की खराबी से एनीमिया हो सकता है, इससे मस्तिष्क को ऑक्सीजन की कम आपूर्ति हो सकती है। इसकी वजह से व्यक्ति को चक्कर और कमजोरी महसूस हो सकता है। स्पष्ट रूप से सोचने में परेशानी, यानी यह फिर से एनीमिया के कारण मस्तिष्क को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिलने के कारण होता है। व्यक्ति स्मृति यानी समस्याओं से पीड़ित होने लगता है, यानी कि सोचने का यानी कि केंद्र जहां ध्यान होना चाहिए वो सब जो है उसका ठीक नहीं हो पाता, उसमें कठिनाई होता है। दौरे, जब मस्तिष्क को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिलती है तो दौरे पड़ सकते हैं, क्योंकि गुर्दे की खराबी होने पर लाल रक्त कोशिकाओं की मात्रा प्रभावित होती है और वे ऑक्सीजन के परिवहन के लिए वाहन होते हैं। मरम्मती मतलब कि एक निश्चित संभावना है कि कुछ लोग कोमा में भी जा सकते हैं यदि स्थिति को अनुपचारित छोड़ दिया जाए तो। मतलब अगर आपको इस तरह से हो रहा है और आप मतलब उसमें सुधार नहीं करवा रहे हैं, डॉक्टर से दिखा नहीं रहे हैं, तो कोमा में भी जा सकते हैं। किडनी इंजरी एक्यूट, देखिए जब किडनी को नुकसान अचानक होता है तो इससे एक्यूट किडनी इंजरी हो सकती है। किडनी कुछ दिनों से लेकर माने कुछ घंटों में काम करना बंद कर देती है। यदि अनुपचारित छोड़ दिया जाए तो यह एक जीवन धमकी देने वाली समस्या है। यह किसी संक्रमण, चोट या कुछ दवाओं के कारण भी हो सकता है। गुर्दे का दर्द, गुर्दे के खराब या कार्य, गुर्दे की खराबी एक और संकेत पीठ के निचले हिस्से में और शरीर के किनारों पर दर्द है, क्योंकि यह गुर्दे में दर्द का संकेत हो सकता है। हेपेटाइटिस सी, हेपेटाइटिस सी एक वायरल संक्रमण है जो लीवर को प्रभावित करता है। लीवर और किडनी दोनों जुड़े हुए हैं क्योंकि ये दोनों रक्त के विषहरण में मदद करते हैं। कई बार हेपेटाइटिस सी जैसे लीवर के रोग किडनी को प्रभावित कर सकते हैं और उन्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ये सब लक्षण है किडनी के खराब होने के। इस वीडियो में आपको हम बताएं किडनी खराब होने के लक्षण क्या-क्या हैं। ठीक है, अगर आपको इन लक्षणों में से कोई भी अगर दिखाई दे रहा है तो आप डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा।